चलो आगे बढ़ो, देखो जो भी नहें आएं किसी के पास ते ग्रेट गुटका तो नहीं है ओके सर, जैसे भी होगा इंफॉर्म करूँगा चलो चलो आगे बढ़ो चलो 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 जल्दी करो यहां साइन करो नाम सर नागराज यादो, पिता का नाम सोमनाथ यादो, नाम विपिन कुमार सिंग, पिता का नाम राज कुमार सिंग, नाम मन्तोष्तर, पिता का नाम राम खिलावन सर, नाम सर मेरा नाम श्रीनू, बाप का नाम श्री राम मूर्ति, नाम मेरे नाम सूर्या है सर पिता का नाम इंद्रजीत है तेरा क्या नाम है बेटा कौन से केस में अंदर आये हो हाँ जब मैं भी जेल में आया था तो दो दिन तक किसी से बात नहीं किया था पर धीरे धीरे आदत पड़ गई मेरा नाम है राम बाबू मैंने दस साल तक शुगर फैक्टरी में काम किया शाम को भजन किर्तन करने की आदत है अपने ग्रूप में सिंगर कम रैटर मैं ही था मैंने अपने बारे में बता दी आप तुम भी कुछ बताओ हमारे सोचने से क्या होता है कुछ भी तू सोचे कुछ भी हो जाए जो भी होगा वो उसकी मर्जी से होगा प्रभू जो भी होगा वो तेरी मर्जी से होगा ओ रामा तेरी मर्जी से होगा अल्ला तेरी मर्जी से ह हाँ ठीक है ठीक है मुझे बात नहीं करना है मेरे साज इसको डाला है वो भी चुप रहता है मैं बोलू तो आपको तकलीफ होती है मैं क्या भगवान का किर्टन भीन अगाऊं अरे भाई गूंगा है क्या कुछ तो बोल यह उसके मुमत लग वो मर्डर केस में अंदर आया है अरे उधर प्रेयर शुरू हो गई है और तेरी लाइट ही स्टार्ट नहीं हो रही है पादर इंगलिश में गालिया दे रहें तु लाइट चालो करना यार अरे यार यह वायर में प्रॉब्लम है अगर मैं लाइट चालो कर दूंगा ना तो प्रभू को खोद आकर यहां मुझे शाबास ही दे नहीं पड़ेगी चल अब सब ठीक हो गया तीसरा बटन दबा अच्छा ठीक है हिंदू और मुस्लिम मिलकर चर्च में अगर रोष्णी कर दें तो समझो हर रोज ते और यह लो तुम्हारे पैसे थैंकिए फादर मैं अपनी शॉप शुरू कर सकूए ऐसे याशिरवात दीजिए गौड ब्लेस्यू आ इधर सुन जारा अरे तुझे याद नहीं गया तेरे अरे तु इतना धेरे चलाएगा तो तेरा बाप मुझे खा जागा समझ में आ रही यह बात अरे पीछे क्या देख रहा है आगे देखना यार लेट हो गया यार पता नहीं क्या होगा कि कि अगा टाइम क्या होग रहा है हम टाइम पर थे चाचा सुरिया के पास भी मैं टाइम से पहुंच गया था यह आपका बेटा पोरे गाउं की जीमिदारी अपने सर पर लेको गुमता जीस गाउं में कि देख रही हो सुमन तुम तो इसको छोड़ करके चली गई मैं रोज काम से वापस आकर खाना बनाता हूं और तुम्हारा ख्याल दिल से निकालने के लिए रोज पूजा करता हूं क्या ये सब कुछ गलत है तुम ही बताओ न ये सब नाटा करने की कोई जरूरत नहीं है आय आटा का एक क्वाडर के लिए इसकी इतनी बाते सुननी पड़ेंगी मैं नहीं प्यूंगा सुमन आज से नहीं प्यूंगा जाने दो छोड़ो ना चाचा आप नहीं प्योंगे तो वेस्ट हो जाएगा ये आपका है अगर आपने ग्लास की पूजा नहीं की न तो इससे पाप नहीं लगेगा मैं पूजाना करूं तो पाप लगेगा तुम दोनों बाप बेटे का ये नाटक मेरे लिए नया नहीं है क्या मांगा चाचा अरे क्या मांगेंगे सब कुछ तो जिन्दगी में मिल चुका है ये कैसा है मिर्ची काम डालिया इसमें अरे भाई आप से बात नहीं करते अरे बेटा काम से घर आता है उसके लिए कुछ अच्छा बनाया करो ना तो क्या मैं यहां घर पर बैटकर मक्हिया मार रहा हूं और इसी क्या होटल समझ रखा है तुझे खाने में रोज अलग-अलग टेस्ट चाहिए तो शादी कर ले बात तो सही है देख इस टूटी हुए छट को तोड़ का स्लैब बनाऊंगा फिर शादी अरे जा रहे ऐसे खयाली पुला बनाने वाले मैंने बहुत देखे तुम लोगों का नाटक खतम हो गया है सुनना तुझसे अर्जिन बात करनी है अच्छा एक बात बता आज तेरा मूँ क्यों ऐसे लट किलये भाइए कि हैं टोछेंट बात कितने चाहिए पचाश हजार रुपए तुझ के पास हजाना है क्या कि तुछ जितना मांगे गा यह देदेगा हैसुन पाइसल को त्यों कि वहाँपर काशी होगा और वह शिवा की मदद करके उसको जिता देगा तुझे तो पता है कल उसके पास तीन नावे होंगी और तू जानता है ने कि वो एक-एक नाव पर कितने पैसे लगाता है जानता हूं चाचा मैं जीतना तो चाहता हूं पर इन राक्षोसों से जीत पाऊंगा सही कहा तूने मैं तरे लिए उससे भी जब्रदस तयार करूँ आज तो पैसे के लें देन से रिश्टे400 करैंन पैसे मांग हुंगा तुन ठिर लेगा और बेखर को जाएगगा इससलिए उधारनी लेनेगा और एक बात, सूरिया के काम में कोई गड़बर नहीं होती है समझा, मस्त मोटर तयार करेके दूँगा, वहादा है मेरा ये बात भी सही है, अरे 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 छोटे तू, क्या चल रहा है गाओ में? अरे मैं सिंगापूर से थोड़ी आ रहा हूँ, काम में क्या चल रहा है, वहाब से बहतर हम कैसे बता सकते हैं, बताईए, लेकिन सुनने में आ रहा है कि इस बार काशी न, राजनीती में उतरने की सोच रहा है उसका पेट चाहे भर जाए, लेकिन मन नहीं भरता, बस एक बार किसी पर उसकी नजर पड़ जाए, तो उसके पीछे पड़ जाता है, खास करके दूसरों की और थें, इसलिए उसकी अपनी वीवी छोड़ कर भाग गई, ऐसे आदमी को कौन देगा अपना वोट? पैसे लेकर साइड हो जाने के लिए बोला था, तुझे क्या लगता है, तुरेज जीत जाएगा, जो मोटर तुने मंगवाई है उसके विश्वास है तुझे, जो रेज हारने वाला है उससे बहस करके क्या फायदा? अब मैं अपना नाम वापस नहीं ले सकता है, तुझे इस रेज में हिस्सा लेने से कितनी बार मना कर चुका हूँ, तेरी नाव भले ही आगे रहन दे, लेकिन मेरे नाव से आगे नहीं जा सकती, मीटिंग का टाइम हो रहा है, चलता हूँ, बैट रहे है, अरे बैट जा, क काफी पीने को बोला तो अंगुटी कई को घुमा रहा है, आदत हो गई है मेरे, बहुत अच्छी अंगुटी है तेरी, ऐसी अंगुटी कहीं पर देखी है नरे, चांस ही नहीं है, चौधरी सोनार से बनवाया है इसा, एक अपने लिए एक भाई के लिए, तेरा वही भाई जो हाथ में जहंडा लेके नारा लगाता रहता था, ये स्कैम बन करो, वो स्कैम बन करो, वो दिखाए नहीं दे रहा है आजकल, मिला क्या हो, कहां मिला, पुलिस दुनिया भर की कहानी बना रही है, कुछ पता नहीं चला, यह, इस वक्त तुम लोग यहां बैठ कर क्या टाइम पास कर रहे हो, मिटिंग का वक्त हो गया, चलो, अब चले क्या, महेंगी चैन, लगता है, पैसे बहुत आ रहे हैं तेरे पास, नमस्कार, हर साल की तरह इस साल भी नाव की प्रत्योगिता होगी, और हर कोई सिंगल इंजन इस्तिमाल करेगा, और कोई भी किसी और बोट को टक्कर नहीं मारेगा, जो भी सबसे पहले, उस पुल के पास पहुँचकर उस गोल के अंदर जंडा गाड़ेगा, वही इस प्रत्योगिता का विजेता होगा, भाई, वो देख, और एक साल तक तालाब के मचलियों पर सिर्फ उसी का अधिकार होगा, वही उस तालाब का मालिक होगा, उसके अलाबा तालाब में कोई मचवारा नहीं जा सकता, अगर कोई मचवारा जाएगा, तो उसे जुर्माना भरना पड़ेगा, उसे पंचायत में दंडित किया जाएगा, तो सब लोग तैयार हैं ना, चलिए शुरू करते हैं, अखुचूर दजारा है, और इस बट्राशी की फोर्ट अवी ते आगे जल रही है, यह, जल्दी, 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 रखता है सूरिया के नाव की इंग्यन में वीजल खत्त हों क्या है मोटर में प्रॉब्लम है अरे वो लोग पास आगया जल्दी कुछ करना और जैसा कि हम लोग देख रहे हैं सूरिया की नाव लुख नहीं है और सभी लोग पांग देजी से आगे निकल रहे हैं अरे यार सुन ना अरे कोई धोका नहीं देगी और यह देखिए शिवा की नाओ आगे भी कल चुकी है सूरिया सूरिया यह जाल फसके था चल, चल, चल चल, चल्दी कार चल्दी चल्दी चला आइसे पूरिया की दाए में जो समस्य आ गयी थी वो ठीट हो गई है और अब पूरिया की नाओ चल गडि है राई राइछ से तर्ट लोग नेisia जलदी से आगे बढ़ रहा है जल्दी करर ओर देंग जए मगा देंग कर जदी ज़्या ज़्या самनि हो किया कर रहा है बाहलो रूटो छु dar आके शु केमस तरहिं आखर से कर रहा है शर वा्षिया, नहगे कन 向 जह झेड़ी कre czy Movies जल्दी आजा मैं जली मेंडे ओ जगाना जल्दी आज़ए जाए.. प्रविया देखने के बाद पूरिया बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है और लगता है कि वो कुछ जबाद करने वाला है तीरे दीरे वो शिवा के खरीब पहुचने जा रहा है अब देखना है कि जीजिसी होती है सूरिया की या शिवा की दोनों नाव आस पास ही चल रहे हैं और ये क्या सूरिया की नाव शिवा की नाव से आगे निकल गई है ये पतियों जिका बहुत ही रोचक पूर्ण में पहुच गई है इसा भी सित की हो घरहा है कि भावत जल्ड है जल्ड है सूरिया इंजन में डीजल भताया और आप क्या करेंगे आर मैं जरू दो खेमें जर्ड है रिमा बहुत देसी से आगे पढ़ भाव मैं और ऐसा लग रहा है, वो अब सूरिया को पीछे छोड़ देगा, आज तक इस गाउं में ऐसी प्रत्यों कितार नहीं हुई थी, यह तो कमाल है, कभी आगे शिवा, कभी आगे सूरिया, लेकिन अंच में इस शिवा की होने वाली है, तो कि शिवा की राओ, मंसिल के काफी है, तug कि ओर बादि कि रहा है, यह तो कमाल ना सिश्य हैं, सूरिया ने शिवा से पहले उस-प होटो के चार दिया, यह तो कमाल हो गया भाई और अब जीत हो गई सूर्या की सूर्या जीत गया है जोड़ी देर पहले को सोट भी नहीं सकता का सूर्या जीतेगा क्योंकि सूर्या की ना फिर हराब हो गई थी और शिवा काफी आगे दिखना था जैके बावश इंड़कों उखमाल कर दिया आप भाई आखर में तूने कमाल कर दीआ है ठीक है ठीक है उसको बोल दे माल जलदी थे ते रेंको भाई ने ने वह भाई ने थी ती ने घूटिए राई यार क्यों रहे चंदो, तूने तो एक दाम कमाल ही कर दिया है तेरे पे मेरी नजार ही नहीं थी, कौन सी कमपणी की मोटर दी हैं? लोकल कमपणी, मेरे भाई ने बनाया है चल ठीक है, कीमत बोल, और वो इनाम का हिस्सा सीधे मेरे को दे दे, मैं तेरे लिए कुछ तो कर दूंगा रही इस साल जीत तो हमारी हुई है, तो मचलियों पे अधिकार भी हमारे ही होना चाहिए न? उससे पूछ रहे हैं, वो बताएगा न, बाकी का जो भी है, काशी भाई देख लेंगे सोच ले, पूरा एक साल है, और वैसे भी है जो काम है न, वो तेरे बसका नहीं है मचलिया पकड़ना उनको समभालना भहुत मुश्किल है रहे रेस जीतना मुश्किल था, वो तो जीत गए न, रही मचलियों की बात, वो भी समभाल लेंगे अब रेस इन लोगों ने जीत ली है न, जो करना है कर लेंगे, सब इन पर छोड़ दो हाँ भाई, मैं देख लूँगा न, अगर कोई प्रॉब्लम होई तो मेरा भाई है न, समाल लेगा इतने बड़े आदमी तुमसे कुछ पूच रहे हैं और तुम लोगनाटक दिखा रहे हो आदमी हैं तो दान करना चाहिए हक नहीं मारना चाहिए चलो रहे हमारी चीत बर्दाश्ट नहीं हो रही है चला जा क्यों रहे चल बोल पार्टी कहां दे रहे अरे मार क्यों रहा है राप में धाजू पार्टी है पक्का होगा होगा जिसका भी होगा ये दिल के बली उसका क्या सब लोग आ गए हम लोगों ने ये सोचा है कि इस साल नर्सिम जी की पूजा हमारे इस गाव में बहुत ही धूम-धाम से किया जाए और तीन दिन के इस कारिक्रम में भक्त जनों को और जनता को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए तीन दिन के इस कारिक्रम से जो भी पैसा आएगा उससे मंदिर की मरमत करवाएंगे एक बात मैं और कहना चाहता हूँ कि नरसिम भगवान की मूर्ती पर इस बार मैं स्वैम सोने का मुकुट चड़ाऊंगा हम सब लोगों को मिल जूलकरत काम करना होगा मंदिर के बाहर का काम नागेश्वर राउजीप मंदिर के अंदर का काम पंडित जीप भोजन का प्रबंद करुणाजीप और इसके अलावा लोगों का स्वागत और प्रोग्राम का सारा काम मेरा बेटा काशी देखेगा तू भी बोल बेटा इस बार बढ़िया दुकाने होनी चाहिए ड्रामा डांस और बड़े-बड़े प्रोग्राम करने का प्लैन किया है और बच्चों के लिए डीजे सेट और लाइटिंग भी लगवा रहे हैं और ये कॉंट्रैक्ट पड़ो उसके गाउवालों को दिया जाए ऐसा हम लोगोंने फैसला किया है अब बढ़ो उसके गाउवालों को पैसा क्यों देना क्या कोई मेरे बेटे के जैसी लाइटिंग कर सकते है इसे लिए तो एस बार बाहर के जिले से लोग बुला रहे हैं हम लोग जो बाहर से आएगा उसको लाइट और बल्ब के लिए तो मेरे पास ही आना पड़ेगा ना मैंने भी निया डीजे सेट खरीदा है पर सो राजेश जी की पोती का रिसेप्शन था और सुनिए बाहर वालों से थोड़ा पैसा कम ही लेगा मेरा बेटा जब घर में सामान रखा हुआ है तो बाहर से खरीदने की क्या जरूरत है हम लोग बात कर रहे हैं न तो पीच मीं क्यों बोल रहा हो हम लोग बैठा है न फैसला करने के लिए अगर इतनी चूल्ज ले तो हम हम लोग जाते हैं तुम लोग कर लो फैसला है तू छुपर है ठीक है घाओ का तेवहार है इसलिए सबको मिल जूल कर रहना चाहिए इस साल लाइटिंग का कॉंट्रेक्ट हम तुम्हें देते हैं कल आकर एडवांस ले लेना तुम ठीक है जी बाई वो जो सोड़ा शॉप है उसमें लाइट नहीं आ रही है वो लड़की दिमाग खराब कर रही है तूजरा जाके देख लेना खतम करके देखता हूं अरे तुब बात समझना वो लड़की कोई मामूली लड़की नहीं है भाई बहुत ही तेज तर्रार है तूँ खुदी ओई आकर यहां लाइट क्यों नहीं आ रही है अब यह डब्ब मशीन लगाएंगे तो पूरा یALIट यही ऐ कहा जाएगी क्या कहा यहब डब्बा मशीन है जब करनेक्شन किया था तब नहीं देखा था तुन्हारी प्रॉब्लम किया है लाइट नहीं आ रही है न आ आजाए मुझे तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है कि कहां क्या रखा है तुम्हारी स्लाइड का कोई भरोसा नहीं कब आएगी कब जाएगी पता नहीं स्पीकर बंद करो अपना स्पीकर तिमाग ठीकाने पर है ना जबान संभाल के यह लीजे आ गई न अब सुनो मशीन आउन करो पैसे तो ठीक छाक हो लेकिन एक बात कहूं तुम्हारा ओडियो विज्यूल मैच नहीं कर रहा है अरे मेरा यकीन मानों सब उनी का कमाल है अरे भूल कैसे गए अपने काशी जी अरे वा बेटी सोडा मस्त बेच रही हो मुझसे मुझसे मस्ती कर रही हो क्या पापा आपके दुकान मैं कब तक संभाल हो अरे बेटी ज़रा काम ता इसलिए गया था लो यह लो जाकर कुछ शॉपिंग कर लो क्या सोच रहे हो पापा तैंक यू बाई सूपर बेटी यहां बहुत सारे अवारे कुट्ते हैं ज़रा संभल कर जाना बच्पन से देख रही हूं पापा क्या कर लेंगे चलो चलते काउन तो मैंने नहीं किया लेकिन एक और मिल जाये तो मज़ा आ जाएगा वो देखना अपना नेक्स टार्गेट इधर ही आ रही है रेट साड़ी और वाइट गज्रे में चला गज्रे की खुछ बूले के आते कि अब तो यहां जले यह सही है ना हां देखे क्या आरे कहां जा रही हो मैं अभी साथ चलू गया हां क्या रहे लड़कियों के साथ छेड़का नहीं करता है कौन सा गावे तरह बागल पर यहां लोग पूजा करने के लिए आते हैं अब तो जैसे गदे यहां लड़कियों को छेड़ में आते तुमारी हरकत बरदाश करू ऐसी लड़की नहीं हूं मैं इसके अंदर हाट डाल दूंगे ना तो गंडे जैसा तुमारा भी जूस निकल जाएगा दुबारा तुम लोगों को यहां देखा ना भागो भाग रहे अरे बही मानना पड़ेगा उन लड़कों को तुमने सही सबक सिखाया ऐसे आवारा और लफंगे लड़कों से प्यार से बात नहीं होती तुमने बिलकुल करेक्ट किया मैंने बोला था ना मामूली लड़की नहीं है भाई बहुत ही तेज है अरे जो लड़की ज्यादा बड़वड करती है ना उनका दिल साफ होता है क्या बोला तेरी होने वाली भाभी है अरे ऐसे लड़की मिल गई ना तो दिल दुकान और घर सब संभाल लेगी तेरा दिमा तुम्हारी दुकान से खरीद रहें गया सब आपकी कृपा है आप इने कहा था ना कि गाउं में कमाल का मेला होगा तो सोचा के मैं भी चार पैसे कमाल हूँ यह लो मसाला सोड़ा स्पेशल आपके लिए हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए भगवान बेचर आकिला क्या कोई नया धंदा शुरू करो ना खब तक यह ऐसे सोड़े की दुकान खोल कर बैटे रहोगे यार उसके लिए पैसे चाहिए ना कितने बच्चे हैं आपको एक बेटी है बस कोई अच्छा रिष्टा देखकर उसके हाथ पिले कर दूं तो मैं भी गंगा ना हूँ चीक है व हाई हट सरा वो तीन दिन तक तो नहीं हो पाएगा हमारे यां मेला लगाए ना मुझे मेरे पापा की मदद करनी है अलो यह क्या रोड के बीच में गाड़ी रोक कर फोन पर बात साड़ में अटो रोड तुमारे बापू ने बनवाई है यह स्पीकर घर नहीं ले जा रहा म मेले में लगाने जा रहा हूं तो मेरे घर पर लगा दो लगा देता हूं बताओ गरणा है बाई उससे मारने पर जोर से लगती हैं अब क्या बताऊँ बेटि चमरी उधर जाती है धाई यह तो कोड़े बरसाने मूंड में लग रही है बाद में बात करते ना चलखलते हैं तो तो लड़की उसे दूर रहता है, तो फिर इसके पीछे क्यों पड़ गया? अरे लड़की कमाल की है, इसे छोड़ नहीं सकता सबके यहाँ बिजली है, लेकिन मेरे यहाँ क्यों नहीं है? समझ भी नहीं आ रहा है के ऐसा कैसे हो गया? क्या प्रॉब्लम है? क्या हुआ लाइट चलेगे वहां सर सबकी दुकान में लाइट है लेकिन मेरी दुकान में नहीं है जराव देखिये न अरे यह आपके साथ ही क्यों हुआ करंट का आना उसका जाना यह सब हमारे आथ में थोड़ी नहों होता है मैं देखता हूं सब्सक्राइब इसमें तो टाइम लगेगा चलिए काम करते हैं अपन दोनों सोड़ा पीते हैं अरे पैसे मैं दूंगा चलिए ना सोड़ा पियेंगे आप दो सोड़ा मैडम गेस्ट फर्स्ट पीजे ना थांक यू गोली अटक जाये की ध्यान से यह ता इदर ही है बड़ा मसा करती है आप लोगों की किड्ने में स्टोन होता है मेरे में गोली होगे और क्या अब ये चालू हो जाएगा राइट सली गई ना लेट में चेक आप इस पे तो टाइम लगेगा ना चलिए सोड़ा पीते हैं चित्र का क्या वो तो बादमें बना लू और आईये सोड़ा पीते हैं यह यह बीसवा सोड़ा है तुमारा सोड़ा पिकरी मने का विचार और सोड़ा पिकरी जी सकते हैं थोड़ा-थोड़ा है यह यह इस वार नहीं है कि अब इदिया चाहिए बिजली चाहिए बेटी तुम मुझे क्यों बता रहे हो बेटी मैं जब से आया हूं तब से देख रहा हूं तुम दुकान में आती हो मेरी बिजली चली जाती है और फिर वो लाइट मैं मेरे पास ही आता है और जानती हो अब तक वो मेरा 100 मीटर वायर बरबाद कर चुका है इतनी छोटी सी दुकान के लिए इतना वायर क्यों बेटी उससे समझाओ ना बेटी अरे वो तुम्हारे लिए ही यहां आता है तस्मीर पूरी होने से पहले ही बि और रे जरह देखें भाई आए अरे सॉरी शिवा बैलेंस पिकड़ गया तेरा दिमाग खराब हो गया क्या ए सॉरी बोल दिया ने इसने मैं उससे बात कर रहा हूं तो तुझे बीच में बोलने की सरोथ क्या है ए सॉरी बोल दिया ना मैंने अब इन्होंने इतनी बखवास नारायन स्वामी जी के दर्शन करते वक हां ले ले उसे जेब और चीजों का ध्यान रखें, सभी अपने अपने बच्चों का भी ध्यान रखें, अपनी जिम्मेदारी फूद उठाएं, बेला कमेटी आपके नुकसान के लिए जिम्मेदार नहीं होगी पता नहीं लोग क्यों रोनी शकल लेकर आजाते हैं, यहां से चलो चाचा, बहुत भूख लग रही है, कहीं जाकर कुछ मस्त खाते हैं, अरे पता है आ सुबह क्या हुआ, वो लड़की फिर से दिखी चाचा, कौन सी लड़की? सोडा शौप अली, श्री देवी नाम है, नाम तो बहुत अच्छा है, वो लड़की बहुत अच्छी है चाचा, पता है, सूरिया उस पर फिदा हो गया है, सूरिया किसी हीरो से कम है क्या, देखना वो लड़की भी उसे पसंद करेगी, मैं उसको फोन करता हूँ हाँ, बोल, हलो, कहाँ पर है यार, तब बेले में हूँ यार, दूद निकाल कर सबको दे कर आता हूँ, अरे, मजाग मत कर यार, हम लोग तेरा वेट कर रहे है, साथ में एंजॉय करना है, तु कब आएगा, अरे, नहीं भाई, मुझे काम है थोड़ा, सोड़ा, फोन काट यार, नहीं पी पाऊंगा, तो अगर, तु में, मतलब सोड़ा, पीना हो, तो मुझे कहां आना होगा, इन तीन दीनों मेरा आधा सोडा तो तुमही पी गए, तुम्हें सोडा इतना ज्यादा पसंद है, तुम्हें क्या लगा, तुम यहां बार बार क्यों आ रही हो मुझे पता नहीं, मेरा नाम श्री देवी है, तुम्हारे जैसा ही एक लड़का सोडा के बहाने मेरी पीछे तब से लोग मुझे सोड़ा श्री देवी कहने लगें वो सब तो ठीक है पर तुम्हारा घर कहां पर है इतना तो बता दो मैं जो बोल रहे हूं तुम्हारे समझ में नहीं आ रहा है देखो मेरे पापा आगे उनसे ही पूछ लो अच्छे से बता देंगे आ बेटी सारा सामान समेट लिया हाँ बस होई गया पापा चलो अच्छा ही हुआ पास में कुल देवी का मंदिर है चल जा कर दर्शन करके आते हैं तो हम लोग यहां तक आगे हैं तो हमें दर्शन भी करी लेने चाहिए हैं बोलना क्या है तरीको अरे यार इतना क्या बीजी है सोड़ा बना रह आता है अलो है इसने तो सुचाफ कर दिया देख रहा हूं ना चाचा वह उस लड़की के लिए दिवाना हो गया है तो ने बोला वहां पे खेल दिखा रहे हैं और यहां खड़े खड़े बोतल पे बोतल गटग रहे हैं मेरा दिवाग खड़ाब हो रहा है वह कदा मेरा मजा गुला रहा है उस चंदु में उत्रा जिगर नहीं है रहे वैसे क्या बोला वो सुरिया कबाप और चंदु मेरा मजा खुड़ा रहे हैं ते वहार चल रहा है इसलिए छोड़ दिया मैंने लेकिन वो अपनी आउकात भूल रहे हैं जबसे वो रेस जीता है तबसे इनका नाटक बढ़ गय है उस सूरिया ने तो मेरे मूपे कीचर तक भेग दिया था एक तो सुबह से तुमुझे दिखाई नहीं और उपर से इस बारे में भी नहीं बताया मेरी छोड़िये भाई उसने तो आपको भी वो क्या इस गाओं का प्रधान है क्या कब क्या करना आप वह में बताएगा उस दिन आपकी फोटो पे कीचर उचाल दिया मेरी फोटो पे कीचर उचाला मतलब वो कीचर हम पे गिरा वो चंदू एकदम सही है रही है लेकिन वो सूरिया पीछे से उंगली कर रहा है और उसका बाप भी उपर से डायलॉग मारता रहता है कि इतना बरदाश्क करेंगे रहापन एक तो यह पूरा मिला अपन लोग का है तुझा जो भी होगा देख लूँगा मैं देखना सूरिया उससे शादी कर कहीं मानेगा क्या रहे तुझे मेरे उपर बड़ी हसी आ रही है ना हाथ अटा तो अपने आपको समझता क्या है वे जो तुझे देखके हसूंगा जब से तुम लोगों ने रेज शीतिये बड़ी चर्वी आ गई है दिमाख है रावे क्या तेरा इस शिवा देखिए तुझे देखकर नहीं है सा त्योहार के देन जगडा क्यों करते हो चलो जाओ अवे बुढ़ें मूव बंद रख अगर हम कुछ बोल नहीं रहे हैं तो तुम लोग अपनी आउकाद भूल रहे हैं तमेश से बात कर शिवा बड़े चोटे का लियाज नहीं सिखा क्या अरे शिवा मुझे हाथ लगाता है अब ही काट दूंगा दूश्या है अरे शिवा छोड़ों मेरी बास सुनो अकाद भूल गया ना तो अकाद दिला रहा हू तो तेरी हटी पसली एक कर देगा कॉलर पकड़ने पर हटी पसली एक करेगा अब तू देखना मैं क्या करता हूं तेरे साथ देखता हूं वो क्या कर लेगा मेरा अब मैं तुछ पे पेशाप करूंगा देखता हूं तेरा वो बेटा मेरा क्या करते है थे थे शिवा एसा मत कर शिवा शूरिया कहें तू शिवा तेरा जग्रम से लेकुंट अगने तू जाज़ा किसाथ कुज मत कर शिवा भूर यह तरेको बोल रहा हूं शिवा सुरिया क ज्रूशल, सिप्शिग डिख और कोुमा यह! श्रिया! श्रिया! श्रिया श्रि बाराल 26 श्रिया! शुरिया! दूढ में जञ्टि श्रिया! शुरिया! कि पहल जो घर जी हो शेखाğ Multip हाई वहाई ग। पपा व्प। का वह अपा अपाका सुर्या सुर्या योपा वcej बढ़ता शेक्वी हाई हाई टेक्ल हाई हाई हुऊ सुन्सुन कर दो कर दो और खर खर गर कर दो झाल। करेब眠 जुद ह१ार जिरीफ करेब चरत करें भाहर जुझ हको टह रदर न Quickly सब्सकतने कि अर शब हॵार टुर क। तुर हुआ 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 था हुआ कर रिर जुर हुआ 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 क। झाल। जख जब से लुगने कि अजब से लुटारी, हो बतो हो अजब से लुटे हैं कर दो, औरी आप ये कर दो भी नखेश प्रय और अफर स्मी किवर कवें तरिटंग Eugene क्योंग sûr। ब शीवा वकील साब वाकील साब तर्टीज भी तर्टीज ना? हाँ देखिए मेडिकल रिपोर्ट आ गई है और केस भी बन गया है इतनी जल्दी क्या थी? कॉंप्रमाईस से मामला खतम हो जाता वो अभी हॉस्पिटल में है हालत सीरियस है जान भी जा सकती है काशी छोड़ेगा क्या इसे? तुम्हारे उपर ये इल्जाम है कि तुमने शिवा को जान से मारने की कोशिश की इस बारे में तुम कुछ कहना चाहते हो? मैंने मारा है सर ये मैं मानता हूँ लेकिन उसने क्या किया? पूरे गाओं के सामने मेरे बाप पे उसने पिशाप किया आप भी बताईए क्या करता? मेरे पिताजी के इज़त पर पूरी जिंदगी में कभी उन्होंने दाग नहीं आने दिया और इसने सब के सामने ये सब किया अगर आपके महबाप के साथ कोई ऐसा करेगा तो आप भी यही करेंगे न अगर मैं उससे नहीं मारता तो वो मुझे गला दबाकर मार डालता ये बात ये आपको नहीं बताएंगे सर अगली सुनवाई दो सपता बात होगी बेल अप्रूवड जड़ा एक सोड़ा दे ना हाँ देते हूं काशी हम लोग एक गाउं के हैं जो होना था हो चुका है आपस में बैठकर बात कर लेते हैं ताकि कोट ना आना पड़े वहां पर एक इंसान की जान जा रही है डॉक्टर ने बोल दिया है कोट के चक्कर काटने की ताकत है मेरे में मैं देख लूँगा और जो हमारे नुकसान हुआ वह कौन देखा क्यों बै अरे बहुत ज्यादा बोल रहा है कि तो उसको छोड़ने का सावाल ही नहीं है चल ठीक है देख लेंगे देखेगा बहुत जुमान चल रही है तरी तो क्या तो क्या रुको रुको क्या है यह कोट के सामने जगड़ा करो वे बेल मिले आदा घंटा भी नहीं हुआ है फिर से अंदर जाना है क्या अकल है कि नहीं छोड़ दो चलो जाओ कि शीवा के पास जाओ और आराम से उससे बात करो अभी वह बहुत गुस्से में है रात को से समझाकर कल अपने साथ ले आऊँगा देखो अब तुम्हें ही सब कुछ करता है ठीक है चलता हूं सर बैठे सुन तू किसी से बात नहीं करेगा मैं सब सभाल लूँगा क्यूं बेटा जिन्दा है या मर गया ये देखने आये हो सुने माजी उस दिन शीवा नहीं जगड़ा शुरू किया था ये नहीं बताया क्या कैसी बाते कर रहेंगे वहन जी हमारे गाओं के बार में पता है न और मेरे बेटे ने कभी किसी का कुछ बेकाड़ा है क्या शिवा भी बच्चा है गलती कर गया इसने मुझे बुरी तरह अपमानित किया अगर हमने इस पर केस किया होता तो बेल भी नहीं मिलती से तो जाके केस करो ना किस ने रोका है मैंने कहा था ना पापा चलिए रोकना देख शिवा तूने उसका गला दबाया तभी उसने तु आप सही कह रहे हो यह पुलिस वकील हमें पूरी तरह नोच खाएंगे अब आप ही बताईए क्या करना है आप बस इस पर साइन कर दीजिए बागी सब मैं संभाल लोगा ए तुम लोग बहार जाओ मैं साइन करवा कि आता हूं मर क्या हूँ अरे मर कहा है वो देख सुनो छुपने की जरुरत नहीं है मैंने देख लिया है अरे तुम यह क्या कर रही हो यह सवाल मुझे करना चाहिए तुम यह क्या कर रहे हो मेरी तो यहां दुकान है इसलिए मैं आओ सब्सक्राइब करें हो तुम और को ब अन्याया दो कोको प्लभा की कुछ दन्दा नहीं इसे डालोग मत मारो काम से यहosse कुछ फेड़ी ऑटतक चली की इंश्व डिक सभी और वैसे Virind विसक्ताइब mind कि तुम कुछ भी बोलो मतलब जितना ज्यादा देखता हूं उतनी ज्यादा अच्छी लगती हो और थोड़ा थोड़ा तुम समझ रही हो ना मैं क्या कह रहा हूं देखो नियत मेरी साफ है तुम सोड़ा का काम करती हो तो मैं भी एलेक्ट्रिशन हूं पूरे गाउं को संभा से पूछो कैसे हो सूरिया पूछा कभी हां कभी पूछा वह सब मैं क्यों पूछो और तो और कौन पूछेगा मेरे पापा को बताओ अरे तुम्हारे पापा इधर नहीं है ना मतलब तुम नहीं बोलोगे ना जाकर लाइटिंग की लाइन ठीक करो मुझ पर लाइन मत मारो कुछ बोल रही थी ना कुछ नहीं यार नूर्स नहीं बनाये थे तो सर ने मुझे डाड दिया ऑफ भाई इस साल हमारा सारा करजा चुकता हो जाए टेंशन की कोई बात नहीं है बस तो देखता जा अरे वो देख उधर ही आरही है आरही है अरही है लगता है पेट्रोल खतम ह स्टार्ट कर नाटक की जरुरत नहीं है यहां क्या कर रहे हो कंकर और पत्थर ढूंड रहे पूरे गाउं के सब दिख रहा है ऐसे रोड़ पर भटकने की जरुरत नहीं है जारी घर ही आजाओ सारी तकलीफी दूर हो जाएंगी कि इसके घर चलता है कि इसका पीजा करते हैं दिछे आ रहे क्या है यार आतो राय दिखने में ठीक ठाक है तेरा दीवाना है यार बहुत हैंसम है तुझे पसंदे तो तुई चली जा ओ शिर्देभी रुखो जरा उतरतों कितने दिनों तो किसके आगे पिचे गुमूंगा आज फेस्तक करके ही मा क्या बात है तुम ऐसे क्यों कर रही हो दो मैंने से तरे आगे पिछे घुम रहा हूं दिल दया कुछ निया क्या तुम आरे पास अगर आज तुमने आलव यू नहीं बोला ना तो देखो जहर की शिशी लाया हूं और लेटर भी लिख लिया है सेल्पी वीडियो बनाके मर जाओंगा एक मिनिट भाई बोलो अरे बात तो सुनिए तुम कुछ बोल कि सारी फ्रॉटम दूर हो जाएगी वीडियो मैं बनाता हो ना लाइए भाई ये वीडियो ना चारों और वारल होनी चाहिए अब तुम आयल भी बोलती हो यह मैं जहर खाके मर जाओं चल मर जाओं घंटे शुरू हो जाओं यह तो मजा करी है देखो क्या है तुम भी लाइन में हो क्या कब से छे दिन से भाई छे दिन से छे दिन होने के बाद भी तेरे सर पे अभी तक सोडा की बोटल ने टूटी क्या नहीं ऐसा तो नहीं हुआ इसके पीछे घूम रहा हूं लेकिन फिर आवारा लोगों के बारे में मैं क्यों सुझू तुम क्या सुनना चाहते हो पसंद हूं की नहीं बता दे बस बताओ भाई पसंद है या नहीं दोनों के गाल पे चमाट लगाओंगी मारोंगी बोलती लेकिन मारती नहीं है यह जब नाटक बंद करो और सीधे बताने के लेकिन इसकी आखों में प्यार का बल्ब देखा है मैं यह क्या उस रड़के को देखती तो तुम्हारी आखों में बल्ब जलता है यह बात जाकर मेरे पापा को बताओ सारे बल फूर जाएंगे बता दो हमेशा यहीं बोलती रहती है पापा से बात करो घर आ जाओ तुमने उसे क्यों बोला सिख ड़ेवी मुझे सारी बाते समझ में आरी है यह लड़की तुम्हें सिगनल दे रही है अब मैं किसी की बात नहीं मालूंगा अब मुझे दे मैं खोड़ता हूं ना यह कह रहा है तुम बल्ब लगाते हो लाइट लगाते हो पर पदा है खुद क्या हो क्या तुम बलाइट तुम बलाइट अरे चोड़ क्या हुआ मुझे बिंपंख ही उड़ने लगी ये कैसी तिशनगी तेरे लिए दिल में जगी कि अच्छा हुआ चले गए अच्छा है इसके रिष्टे के लिए मैं पूरे गाओं में भटक रहा हूं और ये सिने महल के चकर काट रही है वो भी किसके साथ पता है जो खून के इल्जा में कोड के चकर काट रहा है तुझे अपने कॉलेज में कोई नहीं मिला क्या अरे वो काशी इसके लिए कितने अच्छे रिष्टे देख रहा पता है देखो कैसे देख रही है यह गलती का थोड़ा भी ऐसास नहीं है शर्म नहीं आती तुझे इकलौती बेटी इसले सर पर चड़ा के रखा है इस दिन के लिए तु अब घर से बाहर निकल के दिखा तेरे पेर तोड़ दूँगा है ऐसे क्या घूर के देख रही हो समझाओ इसे कुछ खाया क्या जा जा कर लेकर आ तुझे डांटने का मन नहीं करता है बेटा कोट के चकर काट सकते हैं के तु ही बता चार लोग क्या सोचेंगे शादी के उम्र हो गई है तेरी तुझे समझना चाहिए न वो गलती करके कोट नहीं गया है पापा कलत लोगों से जगड़ा करके गया है वो अच्छा इंसान है ठीक है अच्छा है पर तेरे लैक नहीं है हम तेरे लिए उससे भी अच्छा रिष्टा देखेंगे बेटा नहीं बेटा नहीं मेरी बात सुन ठीक से बढ़ा ही कर ले ऐसे लोग हमें नहीं चाहिए ये जिन्दगी का सवाल है समझ रही हो ना चल खाना खाते हैं आजा हुआ रहाँ काना चाहा है है यार सोड़ा पी लिग्या चल कोई बात ने काम हो जाने की बात पीते हैं पहले काम करवा लेते हैं नमस्ते अंकल नमस्ते बोलो वह वकिल साब ने वह जो मैटर दिया था अभी टाइप नहीं हुआ कि अभी कर रहा हूं अरे अंकल थोड़ा जल्दी करो ना हो जाएगा पैसे तो दो हां जितनी फीज होगी मैं दूंगा ना वैसे कितना हूँ आपका पच्छी सूर्पया सूर्या बेटा कि जरा इधर आप कोई नहीं है वीच साल पहले इसी गाड़ी से शुरुवात की थी और अपनी मेहनत से यहां तक पहुचा हूँ गाओं में तेरी क्या इधर था वो तो पता नहीं है लेकिन मेरी और मेरी दुकान की बहुत इधर है मैं भी चार लॉयर्स को जानता हूँ एक केस करके तुम्हें अंदर करवाना मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं है गलत है ना तुम कहां और मैं कहां थोड़ा सा तो सोचना समझना चाहिए चार बाते सुनाई उन्हें दिल पर मत लेना उसके लिए रिष्टा देख रहा हूं मैं महरवानी करो जाओ चार दिन हो गया है ना फोन उठा रही हो ना दिख रही हो तुम नहीं देखती तो मैं पागल हो जाता है ऐसा क्या हुआ है कि तुम मुझे ऐसे अवाइड कर रही हो कुछ नहीं होआ है रास्ता छोड़ो मुझे जाना है अरे लेकिन तुम अचानक ऐसा करोगी तो फिर मेरा क्या होगा ट्यूशन का टाइम हो रहा है मुझे जाने दो ठीक है ट्यूशन के बाद मुझे अकले में मिलो कुछ बात करनी है क्या बात करनी है मैं नहीं आऊंगी मैं इंतिजार करूंगा सिर्फ बात करने के लिए तु बुला रहा है उसकी हालत देखे मुझे उस पर दया आ रही है अगर मेरे घर पता चल गया ना तो मेरे पापा हंगामा कर देंगे चार दिन चुप-चाप रहने के लिए बोल रही हूं फिर भी परिशान हो रहा है मैं चारा सूर्या तेरे प्या यार में एक अलग ही फिलिंग होती है लड़कों को परिशान करने में मज़ा आता है क्यों बुलाया बुलो मेरे पास टाइम नहीं है तर पर बिना बताया हूं मेरे पास भी टाइम नहीं है मैं भी बापको बोलकर नहीं आया चार दिन से कितनी बार फोन किया मैंने कुछ भी जवाब नहीं दे रही हूं अगर कुछ हुआ है तो बात तो करनी चाहिए न क्या बात करेंगे तुमहरे पापा ने कुछ बोला कि डाटा तुम्हें हात उठाया इधर देखो बहुत दर्द हो रहा है ना हा बहुत दर्द हो रहा है मेरे पिताजे को यह सब पसंद नहीं है हम अब नहीं मिल सकते लड़की की पसंद का लड़का उसके बापको कभी नहीं बाता तुम्हारी बात सही है, लेकिन मेरे पिताजी ने एक अच्छा रिष्टा देखा है शुक्रवार को लड़के वाले देखने आ रहे है मतलब लड़के वालों के चक्कर में बिजी थी और मेरे फोन नहीं उठा रही थी तुम अपना ज्यादा दिमाग मत लगाओ मना करने के लिए कोई रीजन तो होना जाईए तुम शॉप खोलने के लिए खुद घूम रहे हो मेरे पिता ने शॉप वोले लड़के को पसंद भी कर लिया वहाँ पर तुम्हारे जैसे दस लोग काम करते है तुम्हारे आगे पीछे घूमने के चकर में शॉप साइड में रख दी और नख खोल चुका होता अब मेरे आगे पीछे घूम कर टाइम वेस्ट मत करो बुलाया था इसलिए आई थी अब जा रही हूँ ठीक है मैं तुम पर जान छिड़कता हूं और तुम इस तरह से छोड़कर जा रही हूं जान की बात मत करो जान लेने देने के लिए क्या हमारा प्यार इतनी दूर तक चला गया कुछ मुलाकातव को प्यार का नाम दे दिया तुमको ज्यादा ही सोच रहे हूं मैं ज्यादा सोच रहा हूं तुम इसे जा रही हो na मुझे प्यार है याे यो से फिन देंद पागल हो गयों क्या, कितना खून बह रहा है, इतना गुस्सा करोगे तो कैसे चलेगा, देखो, यहां देखो, मैंने तुम्हें रुलाने की लिए सोचा, लेकिन तुमने मुझे ही रुला दिया, आगे कैसे मेरा साथ निभाओगे? इतना प्यार करते हो मुझसे, तुम कितना प्यार करते हो, यह तो दिखा दिया, अब मैं अपना प्यार तुम्हें कैसे दिखा हूँ? तुम मुझे कितना पसंद हो, इससे जादा नहीं बता सकती, समझ गए ना? अच्छा, एक बाद बताओ, इस सब के बाद लड़कों का प्यार कम हो जाता है, क्या मेरे लिए तुम्हारा भी प्यार कम हो जाएगा? मैं उन लड़कों की तरह नहीं हूँ. शुक्रवार को मेरे लिए रिष्टा आ रहा है, और हमारी आज ही सुवागरात हो गई. अब आगे क्या करना है, बताओ? घर संसार कैसे शुरू करे? तुरे पापा ना पागल है, एक काम करता हैं, मेरा केस भी शुक्रवार को खत्म हो जाएगा, तो हम दोनों एक काम करेंगे, चार बज़े मंदिर में मिलेंगे, और वही पर शादी करेंगे. एक बार शादी कर लेंगे तो उसके बाद हमें कोई नहीं रोक पाए तुम बात को समझ रही हूं ना देखो टाइम पर आजा ना ठीक चार बज़े ठीक है लड़की पसंदो तो बाकी बातें भी कर ली जाएं काशी जीने पहले ही बताया था कि लड़की पसंद है शिर्फ फॉर्मिल्टी के लिए ही आये थे नहीं तो बारात लेकर सिधा मन डप में आते हैं काशी जी की बात हम टाली नहीं सकते कि मैंने सारी सेटिंग कर दी है दो घंटे में ममला क्लोज हो जाएगा शर्मजी जच साहब लंच के बाद आएंगे क्या लंच के बाद आएंगे ही ऐसा बोल नहीं सकते कोई बाद नहीं आज आएंगे आधे गंटे का काम है कुछ नहीं होगा सूर्या घबराओ मत आज तुम्हारा केस खत्ब हो जाएगा मेरा काम तो हो जाएगा ना हाँ वो हो जाएगा तो आज ही क्या करना है बस अब शादी के तैयारियां शुरू करनी है बेटी कहां जा रहे हूं वो क्या है ना पापा मैं सुनीता के घर जा रही थी चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूं आता हूं मैं ठीक है आज़ा ठीक है थीके दाए पापा रहें हैं झाल झाल शिवा के केस में सभी सबूतों और गवाहों को देखते हुए ये अदालत आज इस केस को खत्म करने की अपील मनजूर करती है ये इनल इल्ला चाहिए श्रीदेवी याने यहना वो वो अंकल अरे जारा हूं यार ये बाइट माल आके देखते हैं ये अरे क्या रास्ते पे गाड़ी लगा दी है अधाना ये अच्छा साइट से निकल जाओ ना इमा घर जोड़के आते ये अरे जोड़के आते हैं केस आज खत्म होने वाला था लेकिन शिवा की हॉस्पिटल में इलाज करवाने के दर्मियान मौत हो गया इसलिए सूरिया के उपर लगाये गए हत्या की कोशिश का केस अब हत्या के केस में बदल गया है जब तक इंक्वाइरी पूरी नहीं हो जाती तब तक सूरिया को ट्राइल कहिदी के तौर पर जेल में रखने का आदेश दिया जाता है कि शूरिया कहा है अभी तक आयानी क्या ओन करो ना उसे कि अ कि अ आप दो है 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 दो जो शूरिया है शुर्याँ! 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 अगले चार दिनों में 15 अगस्त आ रहा है हर साल की तरह इस साल भी जंडा वंदन कारिक्रम के लिए जिला कलेक्टर सहब आ रहे हैं इसलिए पूरे जेल की साफ सफाई करके सजाना है अगर किसी को देशबक्ती का गाना गाना है वो अपना परफॉर्मेंस दिखा सकता है तुम मेंसे है कोई ऐसा जिसमें स्पेशल टैलेंट है सर, मैं डांस बहुत अच्छा करता हूं सर सर, मैं बहुत अच्छा बजाता हूं सर सर, मैं स्टेज की लाइटिंग और साउंड संभाल लूँगा लाइटिंग का काम लेकर बहुत अच्छा किया तुने अब तु जेलर की नजरों में बना रहेगा अगर उसको समझ में आ गया तो सजा चाहे जैसी हो वो तेरी सिफारिश जरूर करेगा तुम बहुत जल्द अपनी शिश्देवी से मिल सकते हो समझ में आ रहा है ना मेरे आदमी तुझे कुछ समान दे रहे थे तुने मना कर दिया मडर के सेन तरे उपर आजरी देनी पड़ेगी जरह इससे समझा रहे क्या करना ये बताएगा क्यों रहे बात समझ में आ रही है बता ना बात समझ में आई क्या घूर क्या रहा है बे छोड़ो ना भाई आथे नीचे करने ही तो फोड़ दूँगा भाई भाई क्या हुआ जेलर साब तुम्हें गुला रहे है वो रामनगर का सीनू है बड़ा क्रिमिनल है बाहर कम जेल में जादा रहता है जेल के अंदर दारु गाजा सब बेचता है उससे तू पंगा मत लेना शांत रहना इन लोगों से पंगा लेने के लिए मेरे पास टाइम कहा है यह काम मैंने इसलिए लिया है ताकि मैं जेल से भाग सकूँ चोड़ो सार मैंने कुछ नहीं क्या सब पंदर अगस्त करीब आ रहा है और जेल के अंदर यह सब चल रहा है ठीक से ध्यान नहीं दोगे तो यहीं होगा याद रहे के लेक्टिस आवार है रहे हैं किसी को भी छोड़ना नहीं जब तक नहीं बताते मारते रहो कोई छोटी सी भी गल्ची नहीं होनी चाहिए आज रहात ही बाहर जा रहा हूँ तू तो ऐसे बोल रहा है जैसे घर पर बैठा हुआ है कैसे जाएगा यह लाइटिंग की काम में पावा सप्लाई बंद करने के लिए छोटी सी सेटिंग की है शाम होते ही सब जेल के इंदर चले जाते हैं मुझे खेल्प करना प्लैनिंग के हिसाब से फ्रस्ट फ्लोर पर पहला स्विच आउन कर देना उससे क्या होगा लाइट चली जाएगी जेल में लाइट नहीं जाती है जेनरेटर है ना आटोमेटिक चालो हो जाता है नहीं क्या वास हो रहा है खाना नहीं खाओ गया पेट में गडबड है ठीक है जल्दी से खाना खाओ लेट हो गया है ए उसको निखाना गया सर डाइनिंग रूम की लाइट चली गई सर में स्विच चेक करो ठीक है चेक करता हूँ जल्दी जाओ जाकर देखाऊ हाँ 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 ओके सर जेनरेटर अभी तक चालो क्यों नहीं हुआ सर में बोर्ट का फ्यूज उड़ा हुआ है सर देखता हूँ ए उदर का देख पूरा ने को जाए नहीं इस नहीं सरी आब करता है श्यदी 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 आब उडिच यह वबें एक आंको दर्वाशा है सुरी आल 먼저 लिवाशाई मिल्सोरी आल सुर्या तुम तुमको जेल बहुत गोटन सी हो रही थी तुम्हें भाग आया उलिसके हाथ अगर लग गए तो तब क्या होगा मुझे फिक्र नहीं है फिक्र तो इस बात की है कि मैं जेल चला गया तो तुम अकेली हो जाओगी कि तुम उसकी चिंता मत करो बस इतना जान लो कि मैं सिर्फ और सिर्फ तुम्हारी हूँ अच्छा तुझे यहां आने की क्या जरुरत थी अरे तु अपना मुझ बंद करना चुप नहीं रह सकता ठीक है चुप हूं को देख लेगा तो फंस जाएंगे लगता है दोनों प्यार कर रहे हैं अरे तो थोड़ा जल्दी करना चाहिए न यह कोई टाइम में प्यार करने इसल्दी Daegli करा जल्दी बेठों घल्दी बेठों अद्धी चल्दी बंदु नहीं हो हुँँँ यह ऐसा लगता ही था क्या हाथ से निकल जाएगी इज़त मिट्टी में मिला दी मेरी इज़त मिट्टी में मिलाने के लिए पैदा हुई अब अलो क्या ठीक अब घबराओं मत मैं अभी आरो अरे नहीं बाबा मैंने इसे को फोन कर दिया है यह लोग गाउं से बहार नहीं जाने चाहिए जल्द से जल्द उनको पकड़ना होगा है यह चल रहे अपने आप्मियों को फोन कर ने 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 तु बिल्कुल सही कह रहा है तो प यार बख्वास बंद करो आए यह जो हो हो है एक फिर पेट्रोल गया इस कंजूस के इस कई गाड़ी में कई पेट्रोल होता है क्या यह तो होना ही था अरे मुझे क्या पता था जनाब जेल से भाग कर आएंगे कि में पेट्रोल भरवा गी रख लेता वो देख रुट रहा रहा है अरे रुको रुको बहिया कहां जा रहे हो मंडी तक जा रहे हैं चलो बैठो रहा है बैख लेकरा शुरो पहुंच रिक बाइब बाइब गाड़ी को धक्का दे देके मेरी तो हालत खराब हो गई है मेरा भी यही हाल है दो है है ये लो कर भी मेरी कुल कर से अवा है बात कर दो हा। ये धी है सर प्रसाद का घर का है यह सामने वाला इस वाला है सूर्या आव अंदर आओ बैक दोपना आजाओ आजाओ सूर्या आओ अंदर आओ तुम श्रीदे भी हो ना बहुत सुन्दर हो तो हमें तुम्हारे बारे में सब पता है देखो टेंशन बिल्कुल मतलो इसे अपना ही घर सम जब तक तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्मी हो जाती यहीं पर रहो अब तुम जाओ जरा इनके नाश्टे मगर के इंतिजाम करो जो अब बैठो बैठो थैंक्स जीजा जी आपको तकलीफ दे रहा हूं मैं क्या होगा पता नहीं है लेकिन श्रीदेवी के अलावा मैं और कु से लड़की की बिता भी मना कर दिना वो जाके नहाले किसका फोन आ ये तू जाकी नहाले जा सर नारकों फार्म में कोई चेंज सर में देख कर बताता हूं गुल्लू अरे क्या है ये सब तुम दोनों ने बोला था सारी रस्में अच्छे से निभाओगे इसलिए शादी को हां बोला अरे ये दोनों कौन है सुबह से तुम लोगों का खाने पर इंतजार कर रहे हैं और तुमने खाना बना लिया वो क्या है ना आपके पास ही आ रहे थे ये लोग गा के मारे मेरी जंशन मत लेगे हमारे में भी न आरती उतार कर ये अंदर लाते हैं ज्यादा है और चाहिए उसे आरती उतारना नहीं बोलते हैं नजर उतारना बोलते हैं दूले की नजर उतार कर बाहर फेंग देते हैं ताकि बाहर की बुरी नजर अंदर नाए ये सही कह रह इनकी बेटी की शादी फिक्स हो गई है ये मुसलिम हैं लेकिन लड़के वाले हिंदू हैं उनकी भी love marriage है शादी को लेकर कोई जगडा नहीं है ये लोग जल्दबाजी में हिंदू रिवास के हिसाब तो शादी करेंगे इसकी हामी भर दिया लेकिन इनको हमारे रिती रिवा अरे नहीं होगा थोड़ा मोटा साथ है यह राम साथ नमस्ते साब जी बच्छो बाहर जाके खिलो बाहर जाओ सर मैंने जो बताया था ना वो यही है तुम्हारी पहचान वाला कहां जाना है दुबाई यह सिंगापूर वैसे अभी कुछ सोचा नहीं है कोई बात नहीं पासपोर्ट है न दुनों करें देखें उसी के बारे में बात करने आये हैं तो बोलो ना मैं हूँ ना आप कहीं भी बेज़े प्रॉब्लम नहीं है लेकिन एक छोटी से मुश्किल है इसके उपर एक छोटा सा केस चल रहा है ड्रंकें ड्राइव कोई बात नह यहां आया है मतलब मतलब जेल से भाग कर आया और फिर जो लड़की पसंदी उसे भगा कर लाया हूं यह तो ऐसे बोल रहा है जैसे स्कूल से भाग कर बच्चे फिल्म देखने चले जाते हैं दुबाई और सिंगापूर के सपने मत देखो बेटा लायर के पास जाओ सर सर ऐसी हालत में आप ही को कुछ करना है हम कहां जाएंगे कुछ सोचते हैं बहुत पेपर वर्क लगेगा खर्चा भी स्यादा होगा कोई बात नि कर लेंगे ना भारत देश में अगर पैसा खर्च करेंगे तो माबापको छोड़कर सब कुछ अरेंज कर सकते हैं तो हम शादी कर सकते हैं जल्दबास ही मत करो बिठा एक हफता रुखना पड़ेगा बाहर मत घूमना बहुत समल कर रहना पड़ेगा अच्छा तो ठीक है जब बोलूंगा तो पैसे लेकर आ जाना है ठीक है ठीक है हमारी प्रोब्लम सौल हो गई वो जीचे जी ने बताया था ना तो बस उ तुम्हारा नाम क्या रखेंगे चिंकी रखें क्या कैसा रहेगा तुम्हारा नाम क्या रखें बंटी बहुत बंटी अच्छा है ना यह स्याधा अच्छा है अगर सब कुछ सही होता तो हमारी शादी भी ऐसी होती ना हम अगर तुम्हारे बाप मान जाता तो माना ही नहीं देखो मैं अपना घर छोड़कर आई इसका मतलब यह नहीं कि मैं अपने पापा को छोड़कर आई हूं तुमसे प्यार करती हूं इसका मतलब यह नहीं कि मैं अपने पापा से प्यार नहीं करती मुझे जितना प्यार तुमसे है उतना ही प्यार अपने पापा से भी है वो कभ जिलों में लोगों ने केंदर के खिलाफ मोर्चा निकाला है लोगों का कहना है कि यहां की सरका रोड पर ध्यान नहीं दे रही इसलिए यहां के लोग काफी आपोश में है जिसे धर्ना देक रदेगा आपने जैसा बोला था मैंने वैसा ओर्डर प्लेस कर दिया ठीक है सर रामचंद्रपूर जेल से भागा हुआ ट्राइल कैदी सूर्या जिसे पूरे शहर की पुलिस ढूंड रही है बताया जा रहा है कि उसने एक लिए जिला अधिकारी का कहना है कि उसके खिलाफ सिंकरी कानिवाई पद्मा सूर्या कहां है क्यों है क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ जी कहां चला गया वो अभी आता हूं ऐसा बोल कर गये मना किया थाना कि कहीं बाहर माचाना लेकिन फिर भी कि कहां तुम लोग ज़रा अंदर जाओ क्या है कहां चले गय है तुम ऊसर ए-क पैसा निकालने के लिए वो आपको देने थे ना इसलिए मैं आप सहा है अपने हाथ उसे देना तुलूंगा यह क्या है सुर्य एटियम के पैसे निकालने क्यों क्या था मैं तीन दिन से कर रहा था उनको देना चैना आप इतने मैंने तीन एटियम ट्राय किया इन्हें भी अभी आना था प्रसाद झार मैं नेकर दियन किया जेएज़ आना प्रसाद है वड़ आना आना नेकर लादे बादे साड़रा है बेटर, बेटर, बेटर बेटर सारी हदें पार कर दी उसने सोचा था मेरी बेटी मेरी बात मानेगी उसका घर से भागना और मुझे उसको पकड़ना बस यही काम रह गया है मेरा उसे घर पर तो ले आये लेकिन अब उससे शादी कौन करेगा एक एक पाई जमा करके मेहनत से इज़त का घर खड़ा किया आज मेरे घर के दर्वाजे पर कोई हमारा हाल चाल पूछने नहीं मेरी बेटी पर दया दिखाने के लिए आ रहे हैं उस खोनी ने मेरा घर उजार दिया इज़त चौराह पर नहीं लाम कर दे भाग गई मतलब वो आपके लिए मर गई आपको ऐसे दुखी देखकर मुझे बहुत तकलीफ हो रही है अब आपसे कैसे कहूं समझ में नहीं आ रहा है काफी दिनों से बताना चाह रहा था मेरा और मेरी पतनी का अब कोई रिष्टा तो रहा नहीं और आपकी बेटी से मैं बस दस साली बढ़ाओं अगर आपको एतराज ना हो तो मैं आपकी बेटी से शादी करनू क्या है उससे बिलकुल रानी की तरह रखूँगा मैं देखिए जैसे आपको ठीक लगे है फिर आ मदात महांगने आयता लेकिन आपने इज़द दी मना कैसे कर सकता हूं कि अचन्दू किया आपको जड़ा एक मिट भाई कैसे हो सुर्या ठेको तुम्हें घबरानी की जरुवत नहीं है बिलकुल परिशान मत हो हाई कोट में अपील की है बेल मिल जाएगी तब तक तुम्हें थोड़ा शांत रहना पड़ेगा तुझे क्या हुआ है और श्री देवी कैसी है तु बता क्यों नहीं रहा है वो कैसी है ठीक है न वह अच्छी है तु कैसा है अच्छी है मतलब क्या तुने देखा न वह ठीक है न देखा वकिल साब बेल करवाने के कोशिश कर रहा है मैं श्री देवी की बात कर रहा हूं त तु इतना क्या श्रीदेवी के बारे में पूछ रहा है अपने बाप के बारे में नहीं पूछेगा मेरा बाप ठीकी होगा तु बोल ना वो कैसी है अच्छा तु कह रहा है तेरा बाप ठीकी होगा तेरे बारे में सोच सोच कर बिस्तर पकड़ लिया है बोलते हैं यहां दर्द हो रहा है और तू कब से श्री देविक बारे में पूछ रहा है जेल से भाग कर चला गया यह सब उस लड़के के लिए न और उस लड़के ने क्या किया पता है तू यहां जेल में बैठा है और वो उस काशी के साथ मंडप में बैठ गई ये तू क्या कह रहा है मैं जो कह रहा हूँ वो सच है श्री देवी ने शादी कर ली तू जब तक जेल से बाहर आएगा ना तब तक उसकी गोद में एक बच्चा मिलेगा खिला लेना जी भर मेरी श्री देवी मेरी श्री देवी अब श्री देवी कभी तेरी नहीं हो सकती चली सर कि अब यह ज़ेल से क्यों भागाता पता है क्या अपनी लवर से मिलने के लिए और उसके बाप पतने किसी और से शादी करा दी जगडा नहीं गार कि जेलर नहीं है ना बाहर जाके चाहे पर करना कि और लबार तेरा चेहरा क्यों तर गया कि खाना नहीं खाया क्या आँए कि अबे इसने कुछ नहीं किया होगा इसलिए सुख पाने के लिए किसी के साथ चली गई होगी क्यों रहे तकलीफ हो रही है कि बहुत करना बे शीत वही का शादी करा देंगे वो तेरे बिन जीना, कैसा है जीना, इससे तो अच्छा है मेरा मरना मेरा यू जीना, पर क्यों जीना, जब जान भी बची है मुझ मेना अजे घ्रञ्टन लुजएगा pengरे बश्मान वह जात्रीन दो अपत झाल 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 याद रहे, आगे क्या करने का सोचा है, श्री देवी, अरे उस लड़की की शादी हो गई, अब तो उसको भूल जा, शादी हो गई तो, शादी हो गई तो क्या, वो सिर्फ मेरी है, और मेरे एक इशारे पर कहीं से भी आ जाएगी, प्यार अंधा होता है, तू अभी जोश में बाते कर रहा है, इसी गुस्से की वज़े से तू और मैं यहाँ पर है, अब बाहर जा, खुश रहे, वो लड़की अब किसी और की हो चुकी है, तू भी अपनी जिंदगी जी बेटा, पीछे मत देख, तुझे कोई और लड़की म मत जाने दे, जेल में आये हुए इंसान को, और जेल से बाहर गए इंसान को, कभी कोई नहीं अपना था, आ गया, सूर्या, कैसा है तू? पाप आप जाहिए, हाँ, मैं आता हूँ, ठीक है बेटा, मुझे पता था, तू यहाँ आएगा, कब तक उस लड़की के बारे में सोचता रहेगा? बताया न, काशे से शादी होते ही, वो बदल गई है, यहाँ कोई नहीं रहता, उस लड़की के शादी हो गई है, वो यहाँ से चली गई है, कर दो grin कर दो झाल गलती हो गई माजी उस समय जाने में वो सब हो गया मैंने आपकी बेटी को आप से छीन लिया है और मैं उसे वापस नहीं ला पाऊंगा बस मुझे माफ कर दीजिएगा बेटा तुमने कोई गलती नहीं की है कोई गलती नहीं की कि आए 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 सुबह सुबह कैसे आना हुआ आपने क्यों तकलिफ ली कुछ काम सुबह सुबह कर लेने चाहिए क्या रहे अभी कैसा है तेरा दर्द जखम भर गया है डॉक्टर ने कहा है इसी अफ़ते चुट्टी मिल जाएगी तेरे जखम भर गया है लेकिन चोट मुझे भी लगी है मेरे जखम का क्या है क्या है इंसान का अच्छा होना बहुत तकलीफ देता है मेरी बीवी को मेरे साथ रहना पसंद नहीं था तो छोड़ दिया मैने उसको चली गही वो जाने दे अच्छा वो लड़की तो तेरे को पता है न क्या नाम है उसका श्री देवी हाय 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 कितनी देखा है मैंने लेकिन वो साली दिल से निकली नहीं रही है दिमाग पे चड़ गई है अब जब उसके बाप को मैंने तयार किया तो वो साला सुरिया टांग अड़ा रहा है फिर से लड़की मेरे से दूर हो गई अब उसको कैसे साइड करूं ये सूच रहा था तभी मेरे मन में अच्छानक तेरा चेहरा आ गया तू तो मेरा यार है ना सूरिया को उक्साने के लिए मैंने तुछे उसके बाप के चेहरे पे पिशाप करने को बोला था अब मैंने सोचा था कि जगड़े में तू उसके हाथ पर तोड़ देगा लेकिन उड़टा उसने तेरे को फोड़के रख दिया ठीक केस करके उसको अंदर करवा दिया वो जेल में रहेगा तब तक उससे शादी करने का पूरा प्लान सेट किया है मैंने सब कुछ सही चल रहा था ना वो लड़की मेरी हो रही थी ना क्या क्या सुचा था मैंने लेकिन अब तू उससे कॉम्प्रोमाइज कर रहा है तुम्हारे हाथों किसी के हत्या हुई है ये बोज लेकर मत जीना बेटा उस लड़की के लिए उस लड़की के लिए काशी ने मेरे बेटे को मारा और तुमको जेल भेजवाया क्या मत jakश्या है है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु जफ़ झाई बसक्षा झाई जा झाई झाम बाई के पुछ बाई ताम हर फिए को पुछ अ जबाई ताम हर फिए कर दो खो rakiyoth भी टे सकत्व को कि यह सिंझा यह समय इसयों चॉट है हमारी संदगें के साथ खेलेगा तु और तुझे लगता ऐसा श्री देवी तेरी हो जाएगी एक आवस दूंगा तो अब भी पेरे पास आजाएगी तुझे नार कर उससे अपना बना लोंगा कर दो कहा है श्री देवी बुला है का तु तेरी पास आएगी जाब बुला ना श्री देवी का है पता है का है पता है का है पता है तुझे है पंडीत के बिना शादी तो हो गई लेकिन फूल के बिना सुआगराद कैसे होगी यह ले ले लेना है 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 जब तु मेरे करीब से गुजरती थी तब तेरे जिस्सम के खुश्बो मुझे पागल बना देती थी हाथ हटाओ हाथ हटाओ चल सो जो इदार इसको मारती यह कमीने अभी पता तब तेरेकर तो पचल रही है रुटना है अच्छित तु मेरे प्सक्तित तु मैंक्ड़िक वरिए यह जो... स्ट्मार्चक्त शीदेवी, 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 दर्वाजा खोलो, शीदेवी, दर्वाजा, अरे, खून बहरा है, क्या हुआ दमाजी, क्या हुआ, मार दिया, वो गुस्से में, द्रहकर आईये ना वो, तेरी इज़त बचने के लिए उसके साद्टी के, तो उसका यही नाम दिया उसने मेरे वो, तो चर्वी चड़ गई है तुझे, मेरी इज़त बाजार में निलम कर दी तुरे, इज़त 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 तुम लोगों को हो क्या गया है, क्या है इज़त, चार दिवारी के अंदर, चार लोगों के बीच मेरी शादी करवा देंगे, तो मैं तुम तक मेरी सांस चल रहे है, तब तक तुम मुझे चू नहीं सकते, तुम इस वक्त मेरी मजबूरी का फाइदा उठाना चाते हो, तुम कभी काम्याब नहीं हो सकते, क्योंकि मेरा शरीर सिर्फ सूर्या का है, जब भी वो चेल सी बाहर आएगा, मैं उसी के साथ जाओंगी, ब उमर से कोई लेना देना नहीं, सिर्फ मर्द होना चाहिए, बेचारा काशी कुछ कर नहीं सकता, वो एक नामर्द है, ये बात पूरे गाव में फैलनी चाहिए, लोगों को तुछ पर गिनानी चाहिए, और यही तेरी सजा है, मेरा दिमाग खराब हो गया ना, तो किसी रात कोई पत्थर उठाकर, तेरे दोनों टांगों के बीच में मार कर, अपने सूर्या के पास जेल चली जाओंगी, चला, चूँ, चूँ मुझे, चूँ ना, दामा जी, मैं बात करता हूं न, मैं समझाता हूं इसे, ये उसके जाद रहके आई है, हाथ से निकल गई है तुमार इसकी बाजरू बाते सुनी तुमने, इज़त, घर, गली, बड़ी-बड़ी बातें कर रहे थे न, अब देख लिया इसको, जब वो वापस आएगा तब इसको संभाल के रखेगा, या फिर इज़त से मेरे घर पे लाकर छोड़ देगा, या खुद को मर्द साबित करेगा, यह आप ही सोच लो, मैं जा रहा हूँ, तुने हम सब की जिन्दगी नर्क कर दी है, मैंने कोई गल्ती नहीं की, प्यार किया है मैंने, तेरी शादी हो गई है, मेरी शादी कब की हो गई है, अब गाशी का साथ दोगे, या फिर अपनी बेटी का साथ दोगे, इसका फैसला अब आपके हाथ में है, कुछ खाया उसने? कुछ खाया उसने? कुछ खाया उसने? मैंने बहुत सूचा बेटी, जो कुछ भी हो रहा है, उसे ठीक करना होगा, उसके प्यार की खातिर, तुम अपनी जिन्दी के बरबाद मत करो, इसी में हम साब की खुशी है, उसके लिए मैं प्यार का गला गोट दूँ, और वैसे भी मैंने क्या गल्ती की पापा? ये सब खालत है बेटी, तेरी शादी हो गई है, ये हमारे खांदान की इज़त का सवाल है, दिल में किसी और को रख कर, किसी और के साथ जिन्दगी बिताओं, इससे बड़ी कलती और क्या हो सकती है पापा? बात खलत सही की नहीं है, कुछ रीती रिवाज होते हैं, हमें समाज के इसाब से चलना पड़ता है, चोटा बड़ा उचनी चात पात ये सोचने वाली चंदरिशन हमारी नहीं है, दो इंसान के दिल एक दूसरे से मिलने चाहिए, बस यहीं इंपोर्टन्ट है, पापा जैसे दुकान का नाम बोर्ड पर पहले पेंट से लिखवाया जाता था, आज वहाँ पर फ्लैक्स आ गए, दुनिया तेजी से बदल रही है, कौन क्या कर रहा है ये देखने के लिए किसी को टाइम नहीं है, पापा, दुनिया बदल सकती है, समाज नहीं बदलता, मैं नहीं बदल सकता, बैटी, आधी जिन्दगी गुजर गई जब आप नहीं बदल सकते, तो मेरी जिन्दगी तो अभी शुरू हुई है, पापा, मैं भी नहीं बदलूँगी, नहीं बेटी, पिता जी की बात मान लो, अगर तुम जित पर अडी रहोगी, तो हम काशी को क्या जवाब देंगे, बताओ? यह हमारे परिवार की समस्या है सिर्फ तुम्हारे परिवार की समस्या नहीं हमारे परिवार की भी है जब लड़की की शादी हो जाती है तो वो घर से दूर चली जाती है तो अब तुम्हें क्या करना है जानते हो न? शादी हो जाने का मतलब हम हाथ तो नहीं छोड़ सकते हैं नौ एक लौती बेटी है मेरी जिन्दगी मेरी मर्जी ये फैसला सुना दिया है इसने हमें भी कुछ फैसले लेने पड़ेंगे अब ठीक बेटी सूचा था तुम्हारी शादी के बाद सब ठीक हो जाएगा अब जो होना था वो हो गया अब आगे क्या कर सकते हैं तेरी जिद तो मैं जानता ही हूं चलो खाना खाते हैं पापा सुर्या बहुत अच्छा इंसान है पापा मुझे पता है बेटी अभी खाना खालेते बाकी बाते कल सुभय करेंगे झालेते बाते बाते हैं झालेते बाते हैं हुआ हाप ज्यू करन हो बाते हैं करका जाना सत्ले हैं सु लागवान! सुन्या... सुन्या... सुन्या.. वेके क्या करें वो सुन्य? चुन्या... जा रहाँ सरका लाँ कर दोदो है बहाँ पुझा कर दो बेचे। ठेंग झाल सबचे नहां आए जा अफिले तो बिकी! बांटी अर्णा! जो रिखियोसे! गयातरी! ईाओ हुड्याहु equipped to이라 किसे लिष्या हुड्यॹ किसी किसे विलिए हुड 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 elev ते हुड फुड अगर किसी के सामने जबान खुलीना तो उसके साथ जो हुआ वो तेरे साथ भी होगा अगर वो किसी लड़के के साथ भाग जाएगी तो क्या उसके बच्चे को मैं कोद में खिलाओंगा इस आदमी को उसकी भीवी ने छोड़ दिया था मैंने उसके साथ अपनी बेटी की शादी करवा ये सोच के ताकि वो बराबर के कुल में जाए बोला था मैंने है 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 जोन बोला था कि नहीं मने नहीं सोरेगी नहीं सोरेगी तो बुस्ते मी नहीं सुना था मुझे आसी बेटी की सर्वत नहीं है अ अ अ हाँ प्रूड़ झाल कर दो कर दो रहते हैं ई, तु जूर बोल राहना बोला तु जूर बोल रहना ई, काशी है, है, है श्री देवी को पाने के लिए इतना सब कुछ किया उसका बाप जब वो घर से भागती थी तो वो मुझे फून करके बताता था उसको मारने से आदे घंटे पहले अगर उसने मुझे फून किया होता तो एक बार उसके साथ बेटी को मार कर खाना खा रहा है तो मार डाला ना है ची कमीन है और सब कुछ किया इजजद के लिए है क्या हासिल किया तुने चल बता है पच्चिस साल से बच्चिस साल से बेहनत करके जो दुकान शुरू की थी वो नहीं है बाइस साल से जिस लड़की को लाड़ प्यार से पाला वो वो अब नहीं रही अरे लोगों को शकल दिखाने के लायक नहीं रहा तो क्या खाक हिजद है तेरी छोटी जाती कहों इसलिए अपनी बेटी का हाथ नहीं दिया था ना रे इनसान जो काम करता है ना उस पर निरभर करता है कि वो किस जाती का होता है ये कौन से कुलका है, किस चाहती का है, ये सब तुम कहां से लाते हो, कौन पूछता है एक बात बता, बेटी को मार दिया तुने जो इंसान अपनी अउलाद को मार दे, वो उजे कुलका कैसे हो सकता है, हाँ उस इंसान को जीने का हख नहीं होना चाहिए तुने ना इस दुन्या का सबसे किरा हुआ काम किया है अब, अब मैं, श्री देवी के बिना पताने कैसे जीओंगा उपर वाला ने तुझे कितनी अच्छी बेटी दी, लेकिन तुने उसी का कतल कर दिया बेजी कैसे राये तो ये है तेरी सथा, इतना बड़ा कुल है तेरा, तेरी तो मैं तेरे टुकडे टुकडे करने का मन कर रहा है पर मैं तुझे ऐसे मारूँगा नहीं, छोड़ दूँगा इसी हाल पर इंसान के नाते तुम मर चुका है तुने ना नीच दाकी सारी हदों को बार कर दिया है अज़ दुझे अज़ अज़ागा नहीं कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो दो आ हूज महँ्ट खज़ है, झाल... मगबितुनस दो में हाधू क्लीट झाल झाल 好像 रहा कर दो भुपुपुिर redirect. जात पात उंच नीच, धर्म संप्रदाय, यह सब इंसानियत से बड़े नहीं हो सकते और हम जो इज़त और शान की बात करते हैं, वो सिर्फ हमारा वहम है, हमें कभी भी ऐसे कार्य नहीं करने चाहिए, कि जिसका पश्चाता हमारा आंत हो